पॉलिवुट के दबंग एक्टर यानि की सलमान खान की फिल्म दबंग 3 बॉक्स ओफिस पर रिलीज कर दिया गया और फिल्म रिलीज होते ही दर्सको को काफी जादा पसंद आ रहा है जी हाँ खास करके PBR हो या मल्टिप्लेक्स या फिल सिंगल थियेटर सभी सिनेमा घरों में फिल्म को चबरतस्त रिस्पॉंस मिला है जी हाँ पहले दिन ने बॉक्स ओफिस पर तावर तोड़ कमाई करते ही नजर आई और सनी बार को भी या कलेक्शन काफी जादा इजाफा देखनी को मिला जी हाँ यानि कि सुक्रबार और सनी बार को दोनों ही दिन बॉक्स ओफिस पर सलमान खान का जलबा चाया रहा मीडिया रिपोर्ट की ख़बर माने तो दो दिन में सलमान खान के फिन दवंग थिरी ने करीब 100 कड़ोर का आकरप पार कर लिया है हलाकि आपको बता दे कि अभी तक इसके बारे में कोई भी ओफिशली खबर नहीं आई है लेकिन खबर या भी आ रहे है कि संडे को या कलेक्शन थोड़ा और इजापा होने वाला है संडे को खबर आ रहे है कि संडे को करीब बॉक्स ओफिस पर करीब 60 कड़ोर से ज़ादा का कलेक्शन सलमान खान की दवंग थिरी कर सकती है अब देखना यह गा कि क्या वाके में सल्मान खान की दबंग 3 संडे को 60 कड़ों का कलेक्शन पार कर पाएगा या तो संडे को ही पता चल पाएगे लेकिन चुन्वूल पांडे का जल्वा बॉक्स ओफिस पर सर चड़ कर बोल रहा है खास करके सल्मान खान और सुनाक्षी सिन पर फिलमाया हुआ आइटम तलका तो दर्शकों की चुवान पर सर चड़ कर बोल रहा है तो वहीं मुन्ना बधनाम हुआ दर्शकों की चुवान पर काफी जादा पसंद आ रहा है कुल मिलाके कहा जाए तो दबंग 3 में हुआ सभी मसाला मजूद है जो दर्शकों को दाती है ऐसे मगर आप लोगों ने अभी तक दबंग थिरी नहीं देखा है तो आप अपन नजदी की थीटर में जाकर दबंग थिरी जरूर देखे और जिन लोगों ने फिल्म को देखा है वह हमें कमेंट करके जरूर बताए कि आपको सुनक्ची सिना सलमान खान और की जोड़ी तबंग थिरी में कैसी लगी